अलो फ्रेंट्स प्लीस सब्सक्राइब तो मैं चैनल एंड क्लिक आउन बेल इकाउन तो नो मोर आउर्गनिक फ्रामिंग और आज इस वीडियो में मैं आपके साहर करूंगा ओक्रा प्लांट के बार में इस प्लांट के बार में कुछ इंफोमेशन दूंगा आप जब यह ओक्रा यह वेंडी प्लांट को जब आप ग्रो करते हैं उसका मैक्सिमम फ्रूटिंग कैसे ले सकते हैं इसका डीटल इंफोमेशन में अभी आपके साहर करने बाला हूं प्लीज देखे एंड तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर आपको प्रियोडिकल इसको कैसे ग्रो करना है सो दाट इस में मैक्सिमम फ्रूट लगे और आपको जो प्रॉफिट लेवल भी उतना ज्यादा हो आप यहां पर देख सकते हैं मैंने यहां पर मैरे होम गार्डन पर यहां पर ग्रो किया है त्री ओक्रा प्लांट वेंडी प आपको पताँ चलेगा एक्चली यह काम करता है या नहीं करता है यह बहुत सारी यूट्यूब वीडियो है जो बताते हैं मैंने यह से कर दिया और मुझे इतना प्रॉफिट मिल गया बट एक्च्वल में वह सब दिखाते नहीं है बट इसमें मैं आपको डिटल दूँगा य मैं आपको बताँगा प्लीज इसको मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो का जब भी मैं अपलोड कर दो नोटिफिकिशन आपको मिल जाएंगे तो फिर चलिए सुरू करते हैं इसका डिटल प्रोसिजर जानते हैं और इस वेंडि प्लांट को एक्जाटी आपक प्लांट को मैं ऐसे ही छोड़ दोगा तो यूजिली अपने के लिए और दूसरा प्लांट को मैं प्रोसिजर बताऊंगा इसको कैसे ग्रो करना आए इसमें किसके फूर्टिंग आया और इस दोनों में कितना अप्रूटिंग आया ओल्राइट दोस्तों जो ट्राडिशनल या कुछ भी प्लांटो इसको हम ऐसे घ्रो करके छोड़ देते थे जो भी फूट लगता था तो हम उसको लेते थे बट यह जो नया जब भी नया टेकनोलोगी आया है आमको कुछ सिखा जाता है आपको इसमें कैसे मैक्सिमम मा फूट ले सकते हैं तो आज इसको कॉंपेर करक यह तो कितना है वह सारे डीटल इस वीडियो में आपके साथ बतने बाला हूं तो फिर चलिए सुरू करते हैं इसका डिटल एकजर्टल आपको करना क्या होता है और दोस्तों तो पर मैंने कामरे को थोड़ा पास लगता हूं और आपको इसका डिटल प्रोसिजर अभी में तो चलिए सूर करते एक जटले आपको करना क्या होता है तो जो ट्राडिशनल मेतड उसमें क्या होता है जो प्लांट ग्रो होता है वो ट्राडिशनल ऐसे ग्रोथ हो के मतलब लंबाई पे ग्रो होता है और उस पे फ्रूटिंग आता है हमको अभी जो पहला स्टेप उसमें क् जो lengthwise जो grow होता है उसको हम stop कर देंगे कैसे stop करना है आपको simply इसका जो top का जो portion यहां पर देख रहे हैं उसको हमको तोड़ना है उसको क्या होता है यह further यहां पर उसका जो growth है वो stop हो जाएगा और दूसरा जो branches है यहां से निकलना शुरू हो जाएगा उसमें क्या benefit हमको मिले यह जो branches होगा तो उसमें side branches आ जाएँगे और उसमें fruiting लगेंगे अभी आपका जो traditional method में क्या होता था एक ही plant पर आपको एक ही trunk पर आपको fruiting लगता था अभी क्या होगा जब multiple branches उससमें आ जाएँगे तो multiple branches पर आपका प्रूटिंग होगा तब ही आपका जो fruiting ज्या तॉप ठीक है, यहां पे फरोटिंग अल्रडेड़ी आ चुका है को अभी क्या करओं गा इसका जो टॉप का जो हिस्सा है अभी इसको यहां से तोड़ दूगा ठीक है यह देखें यह जर यह जो टॉप में अभी इसको तोड़ देता हूं ठीक है देखें मैंने आप इसको तोड़ दिया मतलब यहां पर इसका जो ग्रोथ है वो स्टाफ हो गया अभी क्या होगा तो यहां से जो दूसरा जो ब्रांच से यहां पर शुरू हो जाएगा निकलना शुरू हो जाएगा और वो ग्रो करेगा और उसमें फ्रूटिंग आ जाएगा यह जो demonstration हम आने वाले जो वीडियो है इसका जो update में दोंगा अगर आपने subscribe नहीं किया तो please दोस्तों कर दीजिए so that इसका जो detail update में इस channel पर upload को है जो second video third video वो सारे आप देख सकते हैं easily तो चलिए अभी इसी को भी करते हैं देखें यहां पर जो second plant है इसमें अभी फ्रूटिंग आ चुका है देखें यहां पर एक बेंडी आ चुका है और यहां पर दो मतलब totally यहां पर चार बेंडी ग्रोथ हो चुका है फिर भी हम अभी इसको क्या करेंगे यह सारे को सारे हो जाएगा मैं इसको यहां से इसका जो टॉक है यहां पर और इसको जो मेंडी को अभी मैंने तोड़ दिया ठीक है देखें अल्रडी मैंने यहां पर ट्रीम कर चुका हूं अल्रडी अभी मैं इसको छोड़ दूँगा कुछ दिन तक और जो second next वीडियो में अपलोड करू होगा इसका जो जो भी growth होगा मैं आपके साथ share करूँगा ठीक है दोस्तों यह था यह था फर्स पार्ट आपको exactly करना क्या होता है अगर आपको कुछ भी पूछना है मुझे इसके बारे में यह जो प्रूनिंग मैंने किया यहां पर यह जो जो प्रोसेजर आपको बताए अगर कुछ भी confusion है आप मुझे comment में आपको जो question है आप मुझे पूछ सकते हैं मैं definitely आपको respond करूँगा as possible ठीक है दोस्तों तो यह था first part exactly आपको करना क्या होता है simply आपको इसका जो टॉप है उसको तोड़ना होता है और आपको इसे छोड़ देना है कुछ दिनों में इसक सभाल है कि अगнозाने सब्सक्राइब करें और आने वाले जो वीडियो में upload करऊंगा जरूर देखिAY उसका जाने के लिए तो thank you so much दोस्तों मेरा चनल मेरे वीडियोग देखने के लियर और आने वाले जैसे मल्चिंग होता है तो यह मल्चिंग तरह भी काम करेगा तो इस पत्ते को फेकना नहीं है आप इसको जो रूट है उसमें आप सिंपली डाल देजिए तो के समय और फ्रिम है जल्दी ऐसको स्का। देखने के लिए अगर मेरी चनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर देजिए थैंक इसो मचन और मैं इसका अफड़ेट फ हैसे चैनल पर है इसको जोगउघे डिह हूह